दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ecs t10 tournament के एक और मुकाबले के बारे में जो खेला जाएगा uni vs accb के बीच में। अगर यहाँ के विकेट के बारे में बात करें, वैसे तो दोस्तों रोमानिया को जो विकेट होते हैं वो बल्लेबाजों को अच्छा सपोर्ट करते हैं, लेकिन अभी जो पहला मुकाबला दोस्तों यहाँ पर ख़त्म हुआ उसमें आप देखोगे दोस्तों जो गेंदबाज है वो यहाँ पर हावी रहे थे। बीयूजी ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 10 ओवर में 69 किए थे, 8 खिलाड़ी उनके आउट हुए। जवाब में बीएन की जो टीम है उसने टारगेट है दोस्तों वो तो चेस कर लिया था, लेकिन जवाब में दोस्तों उनके भी यहाँ पर 7 विकेट गिरे थे। यानी दोस्तों टी टेन मैचेस की दोनों इनिंग में दोस्तों यहाँ पर 15 विकेट गिरे। गेंदबाजों का जो पलड़ा है दोस्तों वो यहाँ पे भारी रहा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि दोस्तों आगे के मैचेस में भी आपको ऐसा विकेट मिले, क्योंकि दोस्तों रोमानिया के जो विकेट है वो ज़्यादातर बल्लेबाजों को ही सपोर्ट करते हैं। अभी दोस्तों जो दूसरा मुकाबला है वो लाइव चल रहा है, उसको देखकर भी थोड़ा सा पिच के बारे में आइडिया लग जाएगा। बाकी पिच को लेकर अगर कोई भी अपडेट मुझे मैच से पहले मिलेगी तो वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यूएनआई के बारे में। टीम की ओर से रमेश तीसन, सतन आहूजा, अली हुसैन और शांत वशिष्ठ, चारों के चारों दोस्तों टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं। कोई भी आपको ओपन, वन डाउन या फिर टू डाउन खेलता नजर आ सकता है। रमेश सतीसन जबरदस्त अटैकिंग बल्लेबाज हैं, 23 मैच में 402 रन बना चुके हैं, 20 का बैटिंग एवरेज है। प्लस में दोस्तों इन्होंने 30 ओवर बॉलिंग करते हुए 22 विकेट भी निकाल के दिए हैं। सतन आहूजा जब तक क्रीज पे रहेंगे दोस्तों आपको बड़े हिट देखने को मिलेंगे। 33 मैचेस के अंदर दोस्तों इन्होंने 515 बनाए हैं, 32 का बैटिंग एवरेज है। अली हुसैन के बारे में बात करें तो 8 टी टेन के मैच खेल चुके हैं, 148 रन बैट के साथ हैं। प्लस में दोस्तों 12 ओवर इन्होंने बॉलिंग करते हुए 12 विकेट बॉलिंग में निकाले हैं। इनके बाद संत वशिष्ठ हैं, इन्होंने दोस्तों टी टेन के अंदर 13 मैच में 146 बनाए हैं। बैटिंग है दोस्तों वो इतनी ज़्यादा इनकी खास नहीं रही। बॉलिंग में ये पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं और कई बार दोस्तों ये 2 ओवर कंप्लीट भी डाल लेते हैं। पिछले दोस्तों 13 मैच में इन्होंने 24 ओवर डाले हैं, सिर्फ 6 विकेट मिले हैं। यानी दोस्तों गेंदबाजी तो लगभग कोटे की पूरी कर रहे हैं, लेकिन इतने ज़्यादा विकेट है वो वशिष्ठ को पिछले कुछ मैचों से नहीं मिले हैं। इनके बाद रोहित कुमार हैं, टी टेन के 13 मैच में 179 किया है। बॉलिंग में सिर्फ पार्ट टाइम गेंदबाज है, जिनसे दोस्तों टीम है वो बहुत कम बॉलिंग करवाती है। राजेश कुमार टी टेन के 21 मैच में दो सौ छिहत्तर रन बनाए हैं, बैटिंग में 18 का एवरेज है, बॉलिंग में 36 ओवर बॉलिंग किया है और 15 विकेट निकाले हैं। आफ्ताब काइनी है, टी टेन के अंदर 19 मैचेस में दोस्तों इन्होंने 23 ओवर बॉलिंग की है, 9 विकेट टीम को निकाल के दिए हैं। इनके बाद दोस्तों ललित पंजाबी हैं, ललित पंजाबी दोस्तों बिल्कुल एक एवरेज परफॉर्मर प्लेयर है, जिनको टीम है वो ज़्यादा मौके वगैरह बैटिंग के नहीं देती है। नौ मैच में सिर्फ एक मैच में बैटिंग आई थी, उसमें इन्होंने सात रन बनाए थे। धर्मेंद्र मनानी है, बाईस मैच खेल चुके हैं, उनतीस ओवर बॉलिंग की है, ग्यारह विकेट इनके नाम है। मैरियन गेरासिम है, टी टेन के अंदर दो मैचेस में इन्होंने दो ओवर डाले हैं, एक विकेट निकाला है। सीजू सुरेश है दोस्तों, दो हज़ार इक्कीस में इन्होंने पाँच मैचेस ओवरऑल खेले थे, वहाँ पर इन्होंने सात ओवर बॉलिंग की थी और चार विकेट निकाले थे। बेंचेस के बारे में बात करें तो दोस्तों जो बेंच है वो प्लेयर से भरा पड़ा है, तो अगर कोई खेलेगा तो अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं accb के बारे में। तो दोस्तों गौहर मनन, आसाद अब्बास और अब्दुल आसिफ है, तीनों टॉप ऑर्डर के अटैकिंग बल्लेबाज हैं। कोई भी दोस्तों ओपन वन डाउन या टू डाउन खेल सकता है। गौहर मनन के पास इक्कीस टी टेन का अनुभव है, सात सौ चार रन इनके नाम है, सैंतीस का बैटिंग एवरेज है। आसाद अब्बास है, विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, पंद्रह मैच में दो सौ एक रन बना चुके हैं, सत्रह का बैटिंग एवरेज है। अब्दुल आसिफ है, चौबीस मैचेस में पाँच सौ रन बनाए हैं, इकतीस का बैटिंग एवरेज प्लस में चौवालीस और बॉलिंग करते हुए बीस विकेट बॉलिंग में निकाल चुके हैं। इनके बाद आनंदा कार्तिकेयन है, पंद्रह मैच में दो सौ तीस रन, लगभग बत्तीस का बैटिंग एवरेज है। इनके बाद समीउल्लाह है, हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज हैं, कई बार रन बना देते हैं, कई बार जल्दबाजी में आउट हो जाते हैं। तेईस मैच में एक सौ चौंसठ रन इनके नाम है, प्लस में सैंतीस ओवर बॉलिंग करते हुए सत्रह विकेट बॉलिंग में निकाले हैं। सैयदुल्लाह टी टेन के पंद्रह मैच में उनतीस ओवर बॉलिंग की है, बारह विकेट इनके नाम है। मोहम्मद इसाक हैं, आठ मैच में सिर्फ दोस्तों दो मैचेस में इनसे दो ओवर बॉलिंग करवाई गई है, वहां पर इन्होंने दो विकेट भी निकाले हैं, लेकिन टीम कभी बॉलिंग करवाती है कभी नहीं करवाती, ये थोड़ा सा एक डाउट रहता है। सुखबिंदर सिंह पंद्रह मैचेस के अंदर छब्बीस ओवर बॉलिंग की है, पंद्रह विकेट निकाल चुके हैं। मोहम्मद जकारिया हैं जिन्होंने नौ मैच खेले हैं, पाँच ओवर इन्होंने बॉलिंग की है, सिर्फ एक विकेट इनके नाम है। रहीम गुल टी टेन के अंदर दस मैच में से तीन ओवर इन्होंने बॉलिंग की है, सिर्फ दो विकेट मिले हैं, पार्ट टाइम गेंदबाज है। इनके बाद पुबुडु नीलंगा हैं, टी ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस में इन्होंने पाँच मैचेस खेले थे, वहाँ पर इन्होंने अट्ठारह ओवर ओवरऑल बैट बॉलिंग की और पाँच विकेट निकाले। बाकी बेंचेस को लेकर जो भी अपडेट होगा दोस्तों आपको अपडेट टेलीग्राम में मिल जाएगी, तो दोस्तों टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन करना, लिंक वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों हमारी आज की डेमो टीम के बारे में। विकेट कीपिंग में देखा जाए दोस्तों तो मैं यहाँ से अब्बास और दोस्तों यहाँ से सतन आहूजा दोनों प्लेयर्स को ट्राई करके चलने वाला हूँ। इनके बाद बैटिंग डिपार्टमेंट में साथी सन ज़बरदस्त अटैकिंग बल्लेबाज गोहर मनन और दोस्तों नीचे के ऑप्शन से मैंने यहाँ से ए आसिफ को ट्राई किया है। तीनों के तीनों दोस्तों काफ़ी अच्छे बल्लेबाज हैं। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में दोस्तों मैंने समीउल्लाह को रखा है, आर कुमार और दोस्तों यहाँ से मैंने रखा है समीउल्लाह को। अब दोस्तों यहाँ से डी सुदन रंजन है, इनका दोस्तों कुछ खास रिसेंट प्रदर्शन नहीं चल रहा है, तो मैं अपनी स्मॉल लीग से बिल्कुल इनको ड्रॉप करके चल रहा हूं। अगर आप चाहें तो दोस्तों सुरेंद्र और डी मनाने हैं, उनको एक एक ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। बाकी मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों रिकॉर्ड्स के बेस के ऊपर स्मॉल लीग में ये इतनी अच्छी पिक आपके लिए नहीं रहेगी।
बॉलिंग डिपार्टमेंट में मैंने दोस्तों एस सिंह, ए हुसैन और दोस्तों शांतनु वशिष्ठ को अपनी टीम में ट्राई किया है। तो अभी के लिए दोस्तों ये जो आप स्क्रीन पर टीम देख रहे हैं ये हमारी एक डेमो टीम है। जो फाइनल टीम रहेगी मेरी वो पूरी तरह से टॉस पे डिपेंड करेगी और टॉस के बाद टीम में जो भी चेंज होंगे उसकी अपडेट आपको मिलेगी टेलीग्राम में। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दो लिंक है वो मैंने वीडियो के नीचे मेंशन कर दिए हैं, जहां से दोस्तों आप क्लिक करके सीधा हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। बात रही दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो दोस्तों कैप्टन यहाँ से मैंने सतीशन और दोस्तों वाइस कैप्टन मैंने ए आसिफ को बनाया है। दोनों दोस्तों बेहतरीन पिक है, रिवर्स कैप करके भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तीसरा अगर आप ऑप्शन देखोगे कैप्टन वाइस कैप्टन का तो आप गोहर मनन के साथ भी जा सकते हैं। अगर ग्रैंड लीग के बारे में बात करूं, सतन आहूजा को आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। समीउल्लाह को भी दोस्तों आप captain vice captain grand league में ट्राई करके चल सकते हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखें तो शांतनु वशिष्ठ भी दोस्तों कई बार गुच्छों में विकेट निकाल जाते हैं। बाकी मेरी फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन और अपडेटेड टीम आपको टॉस के बाद टेलीग्राम में मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you friends, all the best.